अगर आपके पैरों की नसे दिखती है या नीली नसे होने लगती है तो ये वेरिकोस वेंस की समस्या हो सकती है इसमें शरीर के निशले हिस्से या पैरों में वो मुड़ी हुई नसे होती है जो सूच जाती है ये नसे धीरे-धीरे बैंगनी और नीली होने लगती है इसकी वज़ा से जादा देर तक खड़े रहना या देर तक चलना मुश्किल हो जाता है इससे कई लोगों की नसों में दर्द, खीच या तकलीफ होती है महीं दूसरी और कुछ लोग ऐसे हैं जिनें इनसे कोई तकलीफ नहीं होती कई बार लोग इस समस्या को अंदेखा कर देते हैं लेकिन ये नसे बाद में कई बार तकलीफ दे हो जाती है कई बार इसे शरीर में कई तरह की परेशानिया भी होने लगती हैं सूजुए नसों की वज़र से लक्षन और इलाज क्या हो सकते हैं आईए जानते हैं वेरिकोज वेंस का कारण पहला जादा देर तक खड़े रहना यदि आप जादा देर तक खड़े रहते हैं तो आपके पैरों में सूजन आने लगती है ऐसे मैं आपको थोड़ी थोड़ी देर में आराम करते रहना चाहिए जिससे पैरों में सूजन ना आए और नसों को आराम मिल सके जादा वजन के कारण जब भी पैरोपर ज़ादा जोर डालना जब भी पैरोपर या शरीर के निचले हिसे पर ज़ादा जोर पड़ता है तो वहाँ खून जमने लगता है जिसके कारण नसे सूच जाती है अनुवानशिक वजह से कई बार लोगों को ये बिमारी अपने पूरवजो की कारण भी हो सकती है जदी परिवार में किसी को वेरिकेज की समस्या हो तो ये संभवत है कि आपको ये हेरिटिट्री के कारण हो रही है वेरिकोज वेंज के लक्षन नसो में दर्द और सूजन होना पैरों में सूजन आना सूखी तवचा का होना रात में पैरों में दर्द होना नसो के आसपस तवचा का रंग पदलना वेरिकोज नसो का इलाज व्यायाम करें व्यायाम करने से आपका वजन नहीं बढ़ेगा जिससे आपके पैरों पर दबाफ कम होगा और नसों की सूजन कम होगी जादा देर तक खड़े ना रहें जादा देर तक खड़े रहने से ब्लाच फ्लो धीमा हो जाता है और धीरे पैरों में सूजन आने लगती है इसलिए जादा देर तक खड़े ना रहें जादा heels ना पहने, आपने अक्सर ये महसूस किया होगा कि जब भी आप heels पहनते हैं तो पेरों में सूजन आ सकती है, इसलिए heels को जादा ना पहने ताकि आपके पेरों में सूजन ना आए. कंप्रेशन मोजो का इस्तमाल करें कंप्रेशन सौक्स पहनने से ब्लट फ्लो सही रहता है पैरों की सूजन कम होती है नसो से जुड़ी बीमारियों में सुधार होता है और ब्लट क्लोट से बचता है पैरों की परेशानी होने पर compression socks का इस्तिमाल जरूर करें आज के दबत पानी में इतना ही आबने रही VDTV भारत के साथ